ये डबल इंजन सरकार के प्लैंक लेके जा रहे हो आप, क्या होगा अगर सेंट्रल में कुछ और पार्टी की सरकार है, राज्य में कुछ और पार्टी की सरकार है, क्या, क्या हो सकता है?
मैं बताता हूं क्या होता, मैं बता, मैं बताता हूं। एक ही योजना, किसान समृद्धि योजना, हमने सिद्धरामैया जी से लिस्ट मांगा, ये अपने क्या नाम JDS के कुमारा स्वामी जी से लिस्ट मांगा था पहले, सिद्धरामैया जी किसान सम्मान निधि का 17 लाख लोगों का लिस्ट भेजा था,
कुमार स्वामी, कुमार स्वामी जी, किसान सम्मान का। हम्म।
आज वो 54 लाख है। उनको भय था कि मोदी जी का चेक अगर डायरेक्ट किसान के अकाउंट में जाएगा तो हमारी पॉसिबिलिटी कम हो जाएगी। समझ में आता है ना डबल इंजन सरकार का फायदा क्या है। इसी तरह से घर का लिस्ट भी बढ़ जाता है, इसी तरह से आयुष्मान भारत का लिस्ट भी बढ़ जाता है, इस बेनिफिशियरी का लिस्ट बढ़ता है, एक बट नेचुरल है। मानो केजरीवाल जी अभी आयुष्मान भारत योजना चालू नहीं करे क्योंकि डबल इंजन सरकार नहीं है। ममता बनर्जी चालू नहीं करे क्योंकि डबल इंजन सरकार ने, उनको भय है कि 5 लाख का स्वास्थ्य का बीमा मिल जाएगा तो थोड़ी तकलीफ होगी। अगर भाजपा सरकार होती तो भेज देती।
Karnataka बीजेपी में आप गुजरात मॉडल लाना चाहते हैं क्या? गुजरात में जिस तरह की टिकट बाट होती है, गुजरात में जिस तरह टिकट डिनाई होता है, you you want to experiment the same thing in Karnataka BJP?
ऐसा है, भारतीय जनता पार्टी हमेशा टिकट में बदलाव करती है। हमारा 20% टिकट बदलने का रेशियो पहले से है।
ये गुजरात का एक्सपर ये चर्चा चली यहाँ पे गुजरात मॉडल का
चर्चा जो चली, मैं आपको वास्तविकता बताता हूँ। आप कोई भी टिकट का लिस्ट उठाकर देख लो, 20% चेंज हम करते ही करते हैं।
इस एक्सपेरिमेंट का कुछ अच्छा रिजल्ट हिमाचल में नहीं आया आपको।
नहीं, वो ठीक है, चुनाव हारते जीतते हैं, मगर हमारी पार्टी तो पार्टी के संगठनात्मक रिक्वायरमेंट के आधार पर चलेगी।
एंटी इनकम्बेंसी हमेशा Karnataka में काम किया है, हर चुनाव में एंटी इनकम्बेंसी काम करती है यहाँ पे। इस बार आपको
चलिए दे, देखते हैं, आप काउंटिंग तक रही।
एक मुद्दा नेशनल लेवल पे चर्चा में आती है और Karnataka में भी बार बार होते हैं सर, सीबीआई, ईडी, IT का दुरुपयोग कर रही है केंद्र सरकार करके। मैं किसी से बात कर रहा था कांग्रेस वालों के, बोला कि अभी मोदी आना बाकी है और amit shah योगी आएंगे तो रुख बदल सकता है, ऐसा बोला। तो कांग्रेस वाले बोल रहे थे हाँ मोदी आएंगे, amit shah आएंगे, योगी आएंगे, ईडी आएगी, IT आएगी, सीबीआई आएगी, वो सब चुनाव लड़ेंगे बीजेपी के तरफ से, ऐसा कुछ एक एक क्यों है?
देखिए, सालों ये सालों से हो रहा है, मैं इसको जस्टिफाई करना नहीं चाहता।
हम्म,
अगर ये गलत है तो अदालत में जाना चाहिए।
गए थे,
गए तो अदालत जो करेगी वो होगा। वो ईडी अदालत के परव्यू के बाहर नहीं है ना, सीबीआई है।
उनके समय में भी ढेर सारे लोगों पर केस किए थे, सारे लोग अदालत में गए थे, कोई काले कपड़े पहनकर नहीं निकला था।
चुनाव के नज़दीक आते ही डीके शिवकुमार का कुछ केस डेवलपमेंट हो जाता है,
अरे उनके पर तीन साल पहले केस हुआ था भाई, डीके शिवकुमार कहाँ चुनाव के नजदीक बात करते हो, कितने साल हो गए, तीन चार साल पहले हुआ था केस, तब से तो दाढ़ी बढ़ाई है,
दाढ़ी उड़ाई है, लगता है उनका कुछ प्रतिज्ञा है।
मालूम नहीं क्या है वो तो, क्योंकि तो बहुत साल हो गए, चुनाव के नजदीक नहीं हुआ है।
2024 लोकसभा चुनाव से पहले तीन और प्रमुख राज्यों के चुनाव होने वाला है सर। आपको
हम हमारे मजबूत राज्य हैं, हम अच्छा परफॉर्म करेंगे। अभी तो चुनाव की देर है, वहां पर नजदीक आएंगे तब बात करेंगे। परंतु 24 के चुनाव का मैं देश भर में दौरा करता हूं, मैं नैरेटिव देख रहा हूं, जनता का रिस्पॉन्स भी देख रहा हूं। 24 के चुनाव में हम फिर से एक बार 300 से ज़्यादा सीटों के साथ मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे, सुनिश्चित है। मैं देश भर में घूमता हूं और लोकसभा के चुनाव के लिए ही घूमना मैंने शुरू किया है अभी तो, इसलिए मुझे पल्स मालूम है।
अच्छा, तो आपको यकीन है कि मई थर्टीन को बीजेपी के लिए एक आशादायक दिन होगा, अच्छा दिन होगा?
हाँ हाँ, अच्छा, हम निश्चित रूप से पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाएंगे, बहुत अच्छा दिन होगा हमारे लिए।
ಇದು ಏಷ್ಯಾನೆಟ್ ನ್ಯೂಸ್ ನೆಟ್ವರ್ಕ್ ಪ್ರಸ್ತುತಿ.
ನೀವು ನೋಡ್ತಿದ್ದೀರಾ ಏಷ್ಯಾ ನೆಟ್ ಸುವರ್ಣ ನ್ಯೂಸ್.